मस्कार मैं विजय आप देख रहे हैं लोकल न्यूजाप इंडिया गाउं की गुंजदिली तक जिस तरीके से रफेल का सेल्फ कंट्रोल सिस्टम उसका अपना कॉक्पीट उसका लोड कारेंग मेकेनिजम और वाइस सर्विलांस सिस्टम मजबूत है वैसे 36 गड़ में भारती जनता पार्टी का एक इकलोता चेहरा जो संगठन और आम जनता में बराबर की पकड़ रखता है और राजनीतिक रडार को अपने हिसाब से जब चाहे जाम करता है जैसे राफेल करता है उन नाम है ब्रिजमोहन अग्रवाल जी हां हम बात कर रहे हैं 36 गड़ के पूर्व कृसी मंत्री धर्मश्य मंत्री सिचाई मंत्री ब्रिजमोहन अग्रवाल की जिनोंने 36 गड़ की राजनीति को हमेशा अपने रडार सिस्टम के हिसाब से ही चलाया हुआ है रफेल पर उन्होंने खुल कर अपनी बात रखी कि किस तरीके से चाईना और पाक के हांसले इस रफेल के आने के बाद पस्त होंगे ब्रिजमोहन अग्रवाल की राजनीति हमेशा से जन सरोकार और जनता के लिए फाइदे मंद वाली रही और ठीक वैसे ही जैसे रफेल के आने के बाद भारती वाई सेना की ताकत सब के हांसले पस्त करने वाली रहेगी देखे साथ ही अनेल चौबे के साथ की गई बाद चीटि रफेल के ऊपर क्या कमेंट से आपका आज रफेल आया हुआ है भारत की कुछ आमदिक टाकत है उसमें परोगरी हुई है और भारत प्रच्छा के मामले में और ज्यादा अज़कौन हुआ है और वह हमारे आसपास के देश लाहे बगाये आपको आप दिखाते रहते हैं उनको इस समझ आ जाएगा कि भारत कि सामनी की दूप से बहुत सक्की सानी है और ये भारत के लोगों में की आज़के दुश्वास और इस रफ्चा की भावना पैदा होगी है